Xiaomi के HyperOS की गाइस नई Setting Apk आ चुकी है सामने, जो कि मे भी आपको HyperOs 2.0 में देखने को मिल सकती है। वैसे जनरली इसकी टेस्टिंग हो रही है Android 15 के साथ, जिस वजह से ये APK प्रोवाइड की गई है और मैंने इसको इंस्टॉल करके ट्राई कर लिया है, जिसमें आपको इंटरनल यूआई पूरा ही डिफरेंट देखने को मिलता है, आपको डिफरेंट सेक्शंस देखने को मिल जाते हैं। उसी के साथ यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो कि फ़ॉन्ट, डिज़ाइन, कस्टमाइजेशन, यूआई और उसी के साथ आइकन भी आपको डिफरेंट देखने को मिलते हैं। जहाँ पे ओवरऑल यूआई की बात करूँ तो यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन यूआई है, जैसे ऐप इन्फो है, ये भी आपको डिफरेंट देखने को मिल जाती है, जहाँ पे आपको कहीं भी अनइंस्टॉल का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। तो ये ऑप्शन कहाँ है, आप लोग इस Setting Apk को अनइंस्टॉल कैसे कर सकते हो। वैसे APK इंस्टॉल करके भी मैं आपको दिखाऊंगा, जहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले इंस्टॉल अननोन ऐप्स को इनेबल करना पड़ेगा। और मैं क्लियर कर दूँ कि ये ऑफिशियल APK है, तो आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। उसी के साथ अगर इसके इंटरनल यूआई की बात की जाए तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी चीज़ें देखने को मिल जाती है, जैसे कि यहाँ पे अबाउट फ़ोन में आपका नाम, आपके डिवाइस का नाम देखने को मिल जाता है। सिस्टम में नीचे गूगल इन्फॉर्मेशन है, प्राइवेसी में ये इन्फॉर्मेशन दी गई है कि आपको कौन कौन सी परमिशन दी गई है। सिक्योरिटी में गाइस प्रॉपरली सिक्योरिटी के फीचर्स को डिस्क्राइब किया गया है। लोकेशंस में ये बताया गया है कि कितनी ऐप्स को आपने लोकेशन दे रखी है, जैसे कि अठारह। उसी के साथ सिक्योरिटी के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। असेसिबिलिटी, वॉलपेपर कैरासोल, जो कि आप लोग सिंपली ट्राई भी कर सकते हो। वॉलपेपर कैरासोल आपको बाहर ही ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ये भी अच्छी चीज़ है। उसी के साथ यहाँ पे आपको डिस्प्ले, ब्राइटनेस, उसी के साथ स्टोरेज, आपकी बैटरी कितनी है, कितने टाइम तक चल सकती है, इसकी इन्फॉर्मेशन भी देखने को मिल जाती है, जो कि ओवरऑल काफ़ी अच्छी चीज़ है। उसी के साथ क्लियर कर दूं गाइस कि अगर आप इसे अनइंस्टॉल करना चाहते हो, मैं आपको बता देता हूं अनइंस्टॉल कैसे करना है। सबसे पहले इसको फोर्स स्टॉप करना है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो, आपने इसको रिसेंट मेन्यू में लेके जाना है, वहाँ पे सेटिंग में जाना है और नीचे आपको अनइंस्टॉल अपडेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जहाँ पे मैं सबसे पहले क्लियर कर दूं गाइस, इसका जो वर्जन है वो फोर्टीन आपको देखने को मिलता है। मैं आपको फिर से शो कर देता हूँ। आपने सिंपली I वाले पे जाना है, उसके बाद फोर्स स्टॉप करना है। जैसे आप लोग फोर्स स्टॉप कर लोगे उसके बाद फिर से आपने क्या करना है, रिसेंट वाले सेक्शन में जाना है। जी हाँ, यहाँ पे इसको मिनिमाइज करके उसी के साथ रिसेंट पे जाना है। यहाँ पे आपको सेटिंग देखने को मिलेगी, सिंपली आपने अनइंस्टॉल अपडेट पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आप लोग इसका साइज़ देख सकते हो, काफ़ी तक डिफरेंट है। और जैसे ही आप इसे अनइंस्टॉल करोगे ना, आपकी जो पुरानी वाली Setting Apk है वो वापस आ जाएगी। मैं यहाँ पे शो कर देता हूँ, जैसे अनइंस्टॉल हो चुका है। उसके बाद गाइस चेकआउट करते हैं, यहाँ पे अनइंस्टॉल कंप्लीट। अब यहाँ पे आप लोग चेकआउट करोगे तो आपकी जो पुरानी वाली Setting Apk गाइस वो वापस आ चुकी है, यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल ही रही है। उसी के साथ मैं आपको इसे फिर से इंस्टॉल करके भी दिखा देता हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो। ये APK मैंने ऑलरेडी प्रोवाइड करवा दी है हमारे टेलीग्राम चैनल पे, HyperOS की APK है, HyperOS Setting Apk है, तो सिंपली आप लोगों ने ट्राई करनी है। ये Android 15 बेस्ड है, that's why आपको यहाँ पे डिफरेंट यूआई देखने को मिल जाता है। तो ये चीज़ का आप लोगों ने ध्यान रखना है। और ये Xiaomi 14 सीरीज से एक्सट्रैक्ट की गई है। तो यहाँ पे मैं क्लियर कर दूंगा इसकी बहुत सारे डिवाइसेस में इसमें कंपैटिबिलिटी इश्यूज आ सकते हैं। ये सिर्फ टेस्टिंग बेस में है ताकि आपको ओवरव्यू मिल सके कि आपको Android 15 में कैसा सेटिंग सेक्शन देखने को मिल सकता है। बाकी ओवरऑल मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। आप लोग ट्राई करके बताओ कि क्या आपके फ़ोन में ये वर्किंग है कि नहीं। अगर वर्किंग नहीं है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना ताकि बाकी यूजर्स तक इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और ऐसी और वीडियोस के लिए आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो।